प्यारे बच्चों नमस्कार। आज का simplification के क्लास में सबसे पहला जो हम आपको बात करेंगे वो बेसिक की बात करेंगे। अब बेसिक से ही कंसेप्ट निकालेंगे और उस पर आधारित डिफिकल्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। अतः अंत तक आप जरूर बने रहेंगे। देखने में स्टार्टिंग बहुत ईजी लगेगा लेकिन ईजी होगा नहीं। आज हम दो टाइप के प्रश्नों की बात करने वाले हैं। सबसे पहले तो इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पे अगर देखा जाए तो एक बिना दशमलव वाला है, एक दशमलव वाला है। अगर इसको जोड़ने की बात हो तो सब लोग क्या करेंगे, जैसे जोड़ते हैं चार को चार है, फिर तीन को चार है। बेसिक पहले समझ लीजिए भैया, है ना, जाइएगा नहीं, लगता है तो जोर बता रहे हैं सर, लेकिन कोई बात नहीं, बहुत बढ़िया से बताएंगे। इस ढंग से आप जोड़ते हैं, कैसे जोड़िएगा गौर से यहां समझिए। जोड़ने का तरीका होगा चार आठ बारह चार सोलह, या बहुत से विद्यार्थी ऐसे करेंगे कि चार चौ सोलह के सौ बाकी एक, चार तिया बारह एक तेरह के तीन बाकी एक, चार दूनी आठ है एक नौ चार। आई बात समझ में? मैंने क्या कहा कि जब ऐसा जोड़ हो चार गो तीन गो दो गो एक गो पाँच गो चार गो तीन गो दो गो, तो करना कुछ नहीं है, आप सीधे उत्तर निकालना। पहले इसकी यहां से शुरू करना, चार गो है तो चार चौ सोलह लिखना इस साइड से, चार चौ सोलह के सौ बाकी एक, चार तिया बारह एक तेरह के तीन बाकी एक, चार दूनी आठ है एक नौ, चार एकम चार। क्लियर है भैया? ये आपका उत्तर आ जाएगा। मैंने कुछ भी नया चीज नहीं बताया, आप ही का मेथड को बता रहे हैं। यहाँ पे ध्यान देना, अगर यही चीज दशमलव में हो जाए तो कैसे जोड़ते हो, पहले इसको समझो, पहले इसको समझो। दशमलव चार गो चार, फिर दशमलव तीन गो चार, फिर उसके बाद क्या होगा दो गो चार, फिर उसके बाद क्या है एक गो चार, ऐसे करके जोड़ते हो इसको, दशमलव के नीचे दशमलव डालते हैं जोड़ में। अब यहाँ पे जीरो, यहाँ पे जीरो, ठीक है भैया, यहाँ पे जीरो जीरो डाल के बराबर कर लेते हैं। अब यहाँ पे सोचो, अगर इसको जोड़ोगे तो क्या करोगे, तो चार एकम चार करोगे, चार दूनी आठ करोगे, चार तिया बारह के दो बाकी एक, चार सौ सोलह एक सत्रह करोगे। आई बात समझ में या नहीं आई? तो ये कंसेप्ट जो है क्या किए इसको में, तो इसको दशमलव का रहेगा तो छोटका से हम इधर की ओर चलेंगे। क्लियर है? यानी आप इसको जोड़ना होगा तो क्या करेंगे भैया, तो चार एकम चार, चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार तिया बारह के दो बाकी एक, चार सौ सोलह एक सत्रह। क्लियर है? चार अंक के बाद दशमलव, मैक्सिमम अंक के बाद दशमलव, ये आपका उत्तर होगा एक दशमलव बहत्तर चौरासी। क्लियर है? ये वाला इसमें होगा ये वाला। तो हमें लगता है एक कंसेप्ट आप समझ गए होंगे, नहीं समझे हैं तो कोई बात नहीं, आगे हम समझाने का प्रयास करेंगे। देखो इस पे आधारित एक क्वेश्चन मैंने लिया है आपके लिए। अगर इसको बनाना होगा तो क्या लिखना पड़ेगा? नहीं भैया, यहाँ पे गिनना पड़ेगा। एक दो तीन चार पाँच छः गो है, के गो है भैया, छः गो है। यहाँ पे गौर करो, अगर इसको जोड़ना होगा तो क्या करेंगे, गौर से यहाँ समझना। तीन का छह गुना करो तो तीन सौ का अठारह के आठ बाकी एक, तीन पचे पंद्रह एक सोलह के सौ बाकी एक, तीन चौ बारह एक तेरह के तीन बाकी एक, तीन तिया नौ एक दस के शून्य बाकी एक, तीन दूनी सौ आई एक सात और तीन एकम तीन। क्लियर है? यही आपका प्रश्न का जवाब होगा सैंतीस जीरो छत्तीस आठ, सैंतीस जीरो छत्तीस आठ। आइए बात समझ में। अब देखो इसकी आधार पे एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछा गया है, इसको गौर से समझने का प्रयास करिएगा। देखिए यही क्वेश्चन जो एसएससी में आया था क्वेश्चन, यहाँ पे गौर से देखिएगा। तो ये दो पार्ट में हुआ करता है, ये दो पार्ट में हुआ करता है। एक तो पूर्णांक वाला, कभी भी पूर्णांक लिखते हैं ना तो इसका मतलब होता है तीन प्लस एक बटा तीन। तो आपका कैलकुलेशन जो होनी चाहिए पूर्णांक का एक साथ और भिन्न का एक साथ कैलकुलेशन होनी चाहिए। ठीक है भैया, अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले तो एक गो तीन है, दो गो तीन है, तीन गो तीन है, तो यहाँ पे चार गो तीन रहा होगा, ये बात से वाकिफ है या नहीं, है ना। उसके बाद पाँच गो तीन रहा होगा, एक दो तीन चार पाँच गो तीन रहा होगा। उसके बाद एक दो तीन चार पाँच छः गो तीन रहा होगा। क्लियर है? इस ढंग का आपका सीक्वेंस है। अगर इसको बनाना होगा तो हम कैसे बनाएंगे, गौर से समझिए। तो सबसे पहले हम पूर्णांक को जोड़ेंगे, पूर्णांक को यानी कि यहां से स्टार्ट करेंगे, बड़का से स्टार्ट करना बिना दशमलव वाला में। तो के गो है, दो चार दो छः गो है। तब कहोगे छः अट्ठारह के आठ बाकी एक, बाकी एक। फिर यहाँ पे पाँच गो है तो कहेंगे पाँच या पंद्रह एक सोलह के सौ बाकी एक। यहाँ पे चार गो है तो तीन सौ बारह एक तेरह के तीन बाकी एक, तीन तिया नौ एक दस के शून्य बाकी एक, तीन दूनी सौ एक सात और तीन एकम तीन। ये आ गया किसका, पूर्णांक वाला का। किसका आ गया, जो पूर्णांक था। अब एक बटा तीन, एक बटा तीन भी तो है, यानी कि के गो है, तो कहेंगे टोटल यहाँ पे दो चार छः गो था, तो टोटल एक एक दो तीन चार पाँच छः गो हो जाएगा, तो छः बटा तीन हो जाएगा। अंश को जोड़ दो और बटा में तीन डाल दो, तीन दूनी छः। अब इसको काटोगे तो आ जाएगा सैंतीस जीरो तीन सौ सत्तर। यही आपका प्रश्न का जवाब होगा, सैंतीस जीरो तीन सौ सत्तर, सैंतीस जीरो तीन सौ सत्तर। ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। रुकिएगा, जाइएगा नहीं। अब अगर इस क्वेश्चन की हम बात करें, इस क्वेश्चन का, तो यहाँ पे भी क्वेश्चन का कंसेप्ट वही होगा कि पहले पूर्णांक वाला को तोड़ लेना है, जोड़ लेना है, उसके बाद भिन्न वाला को जोड़ लेना है। टोटल यहाँ पे एक दो तीन चार लगातार है छह तक, यानी छह गो संख्या की बात किया है भैया, ये छह संख्या की बात किया है, यानी यहाँ पे रहा होगा, यहाँ पे नौ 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 पाँच बटा सात ये रहा होगा ना। अब इसको अगर जोड़ोगे तो सबसे पहले एक दो तीन चार पाँच छः गो है, तो ये नौ वाला में छः से गुना करोगे, नौ सौ निन्यानवे प्लस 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 नौ सौ छः बार जोड़ोगे तो कितना होगा, तो नौ सौ का चौवन के चार बाकी पाँच, नौ सौ का चौवन और पाँच उनसठ के नौ बाकी पाँच, नौ सौ का चौवन और पाँच कितना हो जाएगा उनसठ प्लस। अब ये वाला भिन्न वाला पार्ट हमको जोड़ना है, ठीक है। तो सबका बेस समान है तो इसको जोड़ दो, तीन तीन सौ और चार दस और पाँच पंद्रह सौ इक्कीस, इक्कीस बटा सात हो जाएगा। काटोगे तो तीन बार में कट जाएगा, यानी उनसठ सौ संतानवे आपका प्रश्न का जवाब होगा, उनसठ सौ संतानवे आपका प्रश्न का जवाब होगा। हमें लगता है ये बात आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे की कंसेप्ट को यहाँ पे हम देखते हैं। आगे का कंसेप्ट पहले बेसिक समझिए, उस पर इस पर आधारित क्वेश्चन को हम बताएंगे। अगर आपसे कोई कह दे बत्तीस, क्लियर है, फिर अंक को पलट दे तो कितना हो गया छब्बीस। अगर ऐसा क्वेश्चन दे दे और कहे कि इसको जोड़ो या घटाओ, तो हमेशा याद रखना योग जो होगा ना, ये दोनों का जो योग होगा, योग होगा ग्यारह का मल्टीपल होगा, और अंतर जो होगा ना, अंतर जो होगा ना वो नौ का मल्टीपल होता है। हमेशा ध्यान दीजिएगा, दो संख्या और उसके अंकों को बदलने से बनी संख्या का योग जो होगा इसके योग का ग्यारह का मल्टीपल, अंतर जो होगा इसके अंतर के नौ का मल्टीपल। मैं क्या बता रहा हूं गौर से समझिएगा, ये दोनों आपका योग निकालना है। क्लियर है भाई? यहाँ पे इसको देखो, अगर इसका हमको जोड़ना है, इसको अगर हमको जोड़ना है तो ग्यारह का मल्टीपल होगा, ग्यारह का सात दो नौ यानी ग्यारह मान निन्यानवे आपका आंसर होगा। बात को समझना है आप यहाँ पे, जो हो सात दो नौ सात दो नौ, जैसे इसकी मान अगर निकालना है तो हमें योग निकालना है, नहीं योग निकालना है, और छः सात है, अंक पलट गया है सात छः, तो ये ग्यारह का मल्टीपल होगा, यानी ग्यारह गुना सात सौ तेरह, ये कर दोगे आ जाएगा एक सौ तैंतालीस। अब अगर अंतर की बात करें, देखो यहाँ पे अंतर है, घटाव है, तो घटाव जो होता है वो नौ का मल्टीपल होता है, किसका, इसके अंतर का। अंतर कितना है, दो का, ठीक है भैया, अट्ठारह। ये कंसेप्ट याद रखना भैया, ये समीकरण में बहुत काम आता है। अब इसकी बात करो तो यहाँ पे देखो अंकों को पलटा पलट कर बनाया गया संख्या का अंतर निकालना है तो यह नौ का मल्टीपल होगा। इसका अंतर देखो कितना हो गया, तीन, यानी सत्ताईस, लेकिन बड़ा संख्या बावन है, पच्चीस में से बावन घटा रहा था माइनस में निकलेगा, यानी माइनस क्या हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा। तो इसके द्वारा मैंने क्या सीखा, तो मैंने ये कंसेप्ट आपको सिखाने का प्रयास कर रहा हूं कि, कि अगर संख्या और उसके अंकों को बदलने से बनी संख्या का योग की बात करें, योग की बात करें तो याद रखना ग्यारह का मल्टीपल, अंतर की बात करें तो याद रखना भैया नौ का मल्टीपल होता है। ये बात आप याद रखोगे। चलिए देखते हैं कि इसमें बड़ा से बड़ा क्वेश्चन कैसे बनाइज किया जाता है और आपको एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आता है। इस क्वेश्चन को देखिए, अगर गौर से देखिएगा तो ये दोनों का योग निकालना है और संख्या के अंकों का क्रम बदल के दिया गया है। अगर इसमें से माइनस कॉमा निकाल लेते हो तो ये हो जाता है छप्पन प्लस पैंसठ, ये भी कहीं ना कहीं अंकों का पलटा गया है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो माइनस कॉमा निकाल लोगे तो क्या हो जाएगा, अंठानवे प्लस नवासी, ये भी नौ आठ आठ नौ अंक को पलटा गया है। क्लियर है? तो अगर संख्या और अंकों का क्रम बदलने से बनी संख्या का योग निकालना है तो वह भैया होता है ग्यारह का मल्टीपल, तो ग्यारह रख लो, इसके योग का मल्टीपल ना, तो पाँच या तीन आठ हो जाएगा, योग का ग्यारह गुना होगा। अब यहाँ पे माइनस है, माइनस इसका योग छः और पाँच ग्यारह होगा, यहाँ पे प्लस है छः तीन नौ का ग्यारह गुना होगा, यहाँ पे माइनस है नौ आठ सत्रह का ग्यारह गुना होगा। बस इस प्रकार से इस क्वेश्चन को हम बना डालेंगे। अगर यहाँ पे हल करने के लिए हम बैठें तो देखो नौ आठ सत्रह से सत्रह कट जाएगा, ग्यारह गुना माइनस ग्यारह यानी कि माइनस का 121 आपका उत्तर होगा, यानी ये ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। हमें लगता है ये बात समझ में आ गया होगा, नहीं आया तो इस क्वेश्चन को देखने का थोड़ा सा प्रयास करिए। अगर ये क्वेश्चन को देखते हैं तो कैसे कैसे जहां तहां दिया हुआ नहीं, ये सतासी है और सतासी कहीं दिया हुआ है तो हाँ भैया और नीचे करके बता दूं आपको, दिया हुआ आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे दिया हुआ है देखो। तो ये वाला और ये वाला को क्या करना है, जोड़ना है। आठ सात अंक को पलटा सात आठ क्या होगा, ग्यारह का मल्टीपल। यहाँ के बाद यहाँ पर देखो ये वाला दोनों माइनस में है, यानी इसमें से माइनस कॉमन निकाल कर इसको जोड़ा जा सकता है। चौंतीस प्लस तैंतालीस हो जाएगा तीन चार चार तीन। उसके बाद यहाँ देखो ये वाला है ना, ये दोनों आठ छः छः आठ। तो ऐसा अगर क्वेश्चन हो तो ऐसा संख्या सबको पता है ग्यारह का मल्टीपल होता है, ग्यारह तुम कॉमन ले लो सीधे, और इसको जोड़ो आठ और सात कितना हो जाएगा भैया पंद्रह, है ना, माइनस कॉमन ले लिए तो ये हो गया चार और तीन सात, और ये हो गया प्लस आठ सौ चौदह। हल कर दीजिए आपका उत्तर आ जाएगा। योग हमेशा ग्यारह का मल्टीपल याद रखिएगा। तो पंद्रह में से सात गया आठ, चौदह आठ बाईस, ग्यारह गुना बाईस करिएगा आपका प्रश्न का उत्तर आ जाएगा दो, दो, दो चार, दो, दो सौ बयालीस, दो सौ बयालीस कहीं ऑप्शन में है तो टिक आउट कर दीजिए, ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, एक एग्जाम्पल और करने का हम प्रयास करते हैं। यहाँ पे अगर इस क्वेश्चन को गौर से देखते हैं तो ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं अंकों को पलटा गया है, लेकिन तिरपन माइनस पैंतीस है, घटाने की बात कर रहा है। यहाँ पे अंक को पलटा गया है, तिरासी माइनस अड़तीस है, अड़सठ माइनस छियासी है, यानी अंकों को, यानी यहाँ पे आप गौर से देखोगे तो अंतर निकाल रहा है, अंतर निकाल रहा है, किसका अंतर, तो संख्या और उसके अंकों का क्रम बदलने से बने संख्या का। तो वो क्या होगा भैया, नौ का मल्टीपल होगा। किसका मल्टीपल होगा, नौ का, है ना। बस पांच में से तीन गया दो, प्लस करो यहाँ पे आठ में से तीन गया पाँच। यहाँ पे गौर से समझना, अड़सठ में से छियासी को घटाना है, बड़का को घटाना है, तो रिजल्ट माइनस में आएगा। तो यहाँ पे क्या होगा, आठ में से छः गया दो, क्लियर है। अब इसको हल कर दोगे तो दो से दो कट गया, नौ पचे पैंतालीस आपका प्रश्न का जवाब हुआ। पैंतालीस का मतलब ऑप्शन ए आपका सही होगा। हमें लगता है ये बात आपको समझ आ गया है। तो ऐसा करते हैं कि simplification का आज का क्लास को यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं इसके आगे की कहानी लेकर कल। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, लाइक शेयर तो आप करते ही हैं। आप वीडियो के अंत में कमेंट जरूर दीजिए कि आपको ये क्लास कैसा लगा और क्या इसको में होनी चाहिए थी, जिसका हमें हमेशा इंतजार रहता है। तो भैया हमको दीजिए विदा, ओके बाय बाय।